नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN9news। और एक बार फिर से मैं आपके सामने अपना खास प्रोग्राम लेकर हाजिर हूं और बात करूंगी अपने इस खास प्रोग्राम में tej pratap yadav को लेकर। जी हां, tej pratap yadav को लेकर एक तरफ जहां यादव परिवार की मुश्किलें हल होती हुई नजर आ रही, क्योंकि उन्होंने संकेत दे दिए हैं कि वो बहुत जल्द पटना लौटेंगे और इसके साथ ही उनके दोस्त ने भी एक जबरदस्त खुलासा किया। इसके अलावा उन्होंने अपने भाई तेजस्वी के लिए बेइंतहा प्यार व्यक्त किया है। चलिए, वहीं पर जहां सुलह की कोशिश सिर्फ लालू और राबड़ी नहीं कर रहे हैं, सिर्फ मीसा भारती नहीं कर रही हैं, बहुत से लोग कोशिश कर रहे हैं कि तेज और ऐश्वर्या एक हो जाए। अब इसी में एक और नाम जुड़ गया है जो कि lalu prasad yadav के बहुत खास हैं और उनकी चहेती बेटी के पति हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूं lalu prasad yadav की छोटी बेटी राज लक्ष्मी की, जिनके पति tej pratap yadav जो कि mulayam singh यादव के पोते हैं, मैनपुरी से सांसद हैं, अब वो खुद सामने आ गए हैं। उन्होंने कहा जा रहा है कि tej pratap yadav के संपर्क में है tej pratap yadav. दरअसल राजलक्ष्मी के पति का नाम tej pratap yadav है और mulayam और लालू का गठबंधन देखने को मिला था जब बिहार में विधानसभा चुनाव होने वाले थे, उसी, उसी से पहले राजलक्ष्मी की शादी हुई थी tej pratap yadav से। अब ऐसे में tej pratap yadav पुरजोर कोशिश कर रहे हैं कि तेज और ऐश्वर्या एक हो जाए, तो यानी कि कहीं ना कहीं अब पूरा परिवार ही नहीं और खुद समधी समधन और दामाद और बेटियां भी अब मिलकर दोनों की रिश्ते को जोड़ने में लगे हुए हैं। मेरे साथ मौजूद हैं प्रियंका राज। प्रियंका, आपका स्वागत है मेरे प्रोग्राम में।
धन्यवाद गायत्री जी।
आ, मैं प्रियंका से बस, आ, प्रियंका से सबसे पहले सवाल आपसे ये पूछूंगी कि tej pratap yadav जैसा से कोशिश कर रहे हैं तेज और ऐश्वर्या को मिलाने के लिए, तो क्या लगता है कि जीजा की बात मानेंगे साले tej pratap yadav?
देखिए अभी अ, मुझे ना यहाँ पे एक छोटा सा फिल्म का डायलॉग याद आ रहा है, बंधन फिल्म का, जो जीजा जी कहेंगे वही मैं करूँगा। <laughs> तो मुझे वो डायलॉग याद आ गया है कि मे बी क्योंकि tej pratap देखा जाए, दोनों tej pratap, मैं अ, tej pratap उनके दामाद, लालू जी के दामाद की बात कर रही हूँ, tej pratap उनके बेटे की बात कर रही हूँ कि अगर जो ये दोनों के बीच बॉन्डिंग अच्छी है, दोनों का बात है, क्योंकि दोनों के देखा जाए तो उम्र में ज़्यादा फासला नहीं है गायत्री जी, है ना।
जी। जी, वाकई, वाकई।
क्या दोनों की सोच एक जैसी मिलती है? अगर जो सोच एक जैसी मिलती है तो डेफिनेटली, अ, जो तेज हैं, जो दामाद जी हैं, वो बेटे जी को मनाने में बिल्कुल, अ, अ, कह सकते हैं तैयार हैं अगर जो, तो डेफिनेटली tej pratap उनकी बात मानेंगे, पहली बात।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
दूसरी बात, वो घर के दामाद हैं।
हम्म।
घर के दामादों की हमारे तरफ थोड़ी बहुत चलन है बिहार पूर्वांचल में कि दामादों को थोड़ा बहुत पाहुन, पहुन, पाहुन को थोड़ा सर चढ़ के रखा जाता है, तो उनकी बातों को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, ये हमारे यहाँ का चलन है।
जी, मानी जाती है।
तो, अ, दूसरी बात कि जब उनका दामाद जी आ रहे हैं, खुद आगे चल के आ रहे हैं, और देखिए इतना सब कुछ हो जाने के बाद अब वो आए हैं, मीन्स वाकई में मामला थोड़ा सीरियस हो गया है, है ना।
मामला थोड़ा सीरियस हो गया है, जाहिर सी बात है।
और क्योंकि दामाद जल्दी अपने ससुराल के किसी भी बात विचार पे, हाँ, अपने हस्तक्षेप नहीं करते, ये अच्छे घर की बात होती है।
मा-, मामले पर हाँ, हस्तक्षेप नहीं करते।
और उन्होंने अब, अब, बीच में वो आए हैं, उन्होंने अपने तरफ से कोशिश की है, तो कहीं ना कहीं मामला बहुत संगीन है।
जी।
और मे बी मैं, मुझे जैसी उम्मीद है कि वो अपने साले जी को मनाने में पूरी पूरी तरीके से कोशिश तो करेंगे ही और मे बी कि तेज प्रताप मान भी जाए,
जी, तेज प्रताप यादव मान भी जाएं और जाहिर बात तेज प्रताप से बात करेंगे, तेज प्रताप यादव यानी कि साले जी रिलेशन बहुत अच्छा है, रिश्ता बहुत अच्छा है।
क्योंकि दोनों का रिलेशन बहुत अच्छा है गायत्री जी।
और जाहिर सी बात है, एक अगर साइकोलॉजिकल लेवल पर बात की जाए तो अगर घर में कुछ भी लड़की की भले ही शादी हो जाए, लेकिन अगर माँ बाप को कोई परेशानी है, भैया भाभी को कोई परेशानी है, तो लड़की अपने ससुराल से भी कहीं ना कहीं अपने घर में बिगड़ी बात को बनाने की पूरी कोशिश करती है और शायद यही राजलक्ष्मी का भी देखने को मिल रहा है। राजलक्ष्मी का क्या रुख है ये तो नहीं पता, जाहिर सी बात है अंदरूनी खेमे में वो कहीं ना कहीं भैया को समझाने की कोशिश कर ही रही होंगी। अब ऐसे में उनके पति तेज प्रताप यादव ही खुद का सामने आ गए, वो खुद कोशिश कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि फोन पर बातचीत हुई है उनकी तेज प्रताप यादव से, राजलक्ष्मी के पति की बात हुई है तेज प्रताप यादव से, तो ऐसे में हो सकता है कि कहीं ना कहीं बात मनाने में या दो ऐश्वर्या और तेज को एक करने में तेज प्रताप यादव की मुहिम जो है कामयाब हो जाए। और ऐसे में लालू का जो स्वास्थ्य लगातार गिर रहा है, कहीं ना कहीं उनकी उनके लिए संजीवनी बूटी का काम कर सकते हैं दामाद तेज प्रताप यादव। क्यों प्रियंका?
हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि देखा जाए तो राजनीति तौर पर भी तेज प्रताप बहुत दूर की सोचते हैं, ठीक है।
हम्म।
और इधर भी अभी देखा जाए तो साल 2019 बहुत बड़ा मौका है देखा जाए तो लोकसभा चुनाव को लेकर के, और मे बी कि उनको राजनीति तौर पर भी समझाया जा सके, क्योंकि पूरा परिवार जुट चुका है।
जी, आम चुनाव। हम्म।
बात करूँ बड़ी बहन मीसा भारती की, बात करूँ rabri devi जी की, बात करूँ lalu prasad yadav जी की, तेजस्वी की, हर कोई ये कोशिश कर रहा है। तो इसी बीच जब रा, राजलक्ष्मी जी या उनके साथ उन्हीं के बातों को रखने के लिए जब उनके पति तेज प्रताप ही आ गए हैं आगे, तो डेफिनेटली कुछ राजनीतिक पक्ष को लेकर, कुछ राजनीति बातों को लेकर, थोड़ा बहुत इमोशनल, थोड़ा बहुत पारिवारिक, थोड़ी बहुत सामाजिक बातों को करके अपनी तरफ से तो वो कोशिश करने वाले हैं और उनको समझाने की कोशिश करेंगे कि लालू का परिवार जो अपने आप में ही बहुत बड़ी हस्ती हैं और समाज तौर पर, राजनीति तौर पर देखा जाए तो इस तरीके से वो मनाने की कोशिश करेंगे।
जी। हम्म, वाकई। हम्म। वाकई। जी। सियासी राजघराना,
और तेज प्रताप की तरफ से जैसे अभी हमने देखा है कि थोड़ी बहुत पहले के मुताबिक के मुताबिक नरमी है, नरमी थोड़ी बहुत उनकी हो गई है।
उनका गुस्सा कम हो रहा है, गुस्सा कम हो रहा है, नरमी आ रही है।
तो ऐसे में तेज प्रताप का इस तरीके से तेज प्रताप को समझाना सही बोल रहा है आपने कि बिल्कुल वो संजीवनी बूटी का काम करेगा कि अब उनका गुस्सा थोड़ा शांत है, क्योंकि गुस्से में जब आप इंसान को सही बात भी बोलेंगे गायत्री जी तो वो आपको पलट के वही जवाब नहीं देगा।
हम्म। जी वाकई, वाकई बिल्कुल।
तो अब उनका गुस्सा शांत हो रहा है, तो भैया अब तो भैया तेजस्वी को, तेज प्रताप को वाकई में मौके पे चौका मार देना चाहिए उनको, जब वो पटना आए या खुद ब्रिज जाकर या मथुरा जाकर वो समझाने की कोशिश करें तेज प्रताप।
जी कोशिश करें। और शायद हो सकता है कि फिलहाल अभी तो ये खबर आई है कि संपर्क में है, लेकिन संपर्क किस तरह का है, फोन पे संपर्क है या फेस टू फेस संपर्क है, कॉन्टैक्ट है, कुछ भी है, लेकिन है कॉन्टैक्ट में तेज प्रताप यादव।
हाँ, मिलने जाना है जो भी।
वैसे देखा जाए राजलक्ष्मी के पति जो तेज प्रताप है वो बहुत ही कम चर्चाओं में रहते हैं। वैसे शिवपाल के अलग होने पर उन्होंने फैसला एक बयान दिया था, लेकिन उस पर यू टर्न मार लिया था, फिर भैया अखिलेश के साथ हो गए थे। बहुत कम चर्चाओं में रहते हैं, लेकिन हाँ अब देखिए किस तरह से वो अपनी पत्नी राजलक्ष्मी के घर में मचे बवाल को लेकर अब आगे आए हैं। और पूरी कोशिश है, कहीं ना कहीं सकारात्मक की कोशिश है कि दो जो एक एक बंधन टूट रहा है उसको जोड़ने की पूरी कोशिश की जा रही है। गलती दोनों पक्षों की है, गलती दोनों परिवारों की, गलती ऐश्वर्या और तेज प्रताप दोनों की है, यानी कि समानता पर सब लोग आ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है अब ऐसे में जो लोग घर में नहीं है, घर से लगे हुए हैं और घर से जिनका रिश्ता है, जाहिर सी बात है अब वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि तेज प्रताप यादव को मनाया जाए और उनका कहीं ना कहीं जो है एक मेन स्ट्रीम, यानी कि जो उनका एक दिमागी स्तर है उसको कहीं ना कहीं उसको वॉश किया जाए, धोया जाए, यानी कि उनको थोड़ा सा समझाया जाए, उनको एक बताया जाए कि आखिर वो क्या कर रहे हैं, उसके क्या पहलू हो सकते हैं, उसके क्या परिणाम देखने को मिल सकते हैं। सही कहा प्रियंका ने, सामाजिक हो, सियासत हो या फिर हो पारिवारिक, हर तरीके से कहीं ना कहीं तेज प्रताप यादव के फैसले से लालू यादव परिवार की धज्जियां ही उड़ रही हैं बिहार की सरजमी पर। कभी आज तक ऐसा देखने को तो मिला नहीं यादव परिवार में, और सिर्फ बहू बेटे की जिसकी शादी को भी छह महीने भी नहीं हुए और ऐसे में दिक्कतें इतनी पेश आने लगी। क्या लगता है प्रियंका, तेज प्रताप यादव के लौटने की पूरी उम्मीद है? तेज प्रताप ने खुद अपनी माँ को बोल दिया है कि चिंता, एक मिनट मुझे बोलने दीजिए कि मैं बहुत जल्दी आऊंगा पट, पटना, आप आप परेशान मत होइए।
देखिए
तो ऐसे में क्या ये जो उन्होंने संकेत दिए हैं, हालांकि माँ राबड़ी से तो उनकी बात हो रही थी फोन पे, एक माँ का सम्मान और पिता का स्वास्थ्य भी थोड़ा हो सकता है चिंता का सबब हो, क्या लगता है कि दामाद तेज प्रताप यादव ने जो कोशिश की है उसका असर है कि लालू के बेटे तेज प्रताप यादव मान गए?
देखिए घर वापसी करेंगे ये तो तय है, ये मैं भी आपको शुरुआत से ही बताते आ रही हूँ कि इनके बहुत सारे रीज़न हैं।
जी। हम्म। हम्म।
हमेशा हमेशा के लिए तेज प्रताप घर नहीं छोड़ सकते, पहली बात।
जी।
दूसरी बात, जिस वक्त उन्होंने घर छोड़ा वो गुस्से में थे, सब कुछ हपड़ दफड़ में हुआ, वहाँ पर तुरंत अर्जी दर्ज हुई, तुरंत परिवार एक हुए, तुरंत अफरा तफरी सी मच गई।
हम्म। हम्म।
उसी बीच उनको लगा कि मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए, वो ही कारण था कि वो वहाँ से गए।
हम्म। जी।
वापस घर लौटेंगे ये बिल्कुल तय है, लेकिन ये चीज़ अभी तय नहीं कर सकते हम, या मैं कहना चाहूँगी कि तेज प्रताप आपका कोई भी ऐसा लक्षण नहीं मुझे दिख रहा है कि वो वापस आने के बाद भी अपनी पत्नी ऐश्वर्या की बातों को भुलाकर और तलाक की अर्जी को खारिज कर कर वो वापस अपनी पत्नी के साथ रहना चाहेंगे।
जी। ये गुस्सा होता है जी, वाकई गुस्सा था वो, तलाक की अर्जी के बाद गुस्सा था जिसको लेकर उन्हें राबड़ी और पिता लालू पे भी गुस्सा है कि मेरे मेरे पर बीत रही, मेरा साथ नहीं दे रहे हैं वो छह महीने, जो एक सोच होती है कि वो तो उसको जानते नहीं, उसका साथ दे रहे हो, मैं उन्हें उन्होंने पैदा किया, हमारा साथ नहीं दे रहे हैं, घर छोड़कर गए।
इसका हाँ ये हाँ। हाँ मेरा साथ, इसीलिए हाँ। जी इसीलिए वो घर छोड़कर गए थे और वो वापस लौटेंगे ये तो तय हो चुका है ही, लेकिन घर आकर वो अपनी पत्नी को लेकर के क्या बयान देते हैं, क्या फैसले हैं उनके दिमाग पे, इस पे अभी तेज प्रताप का दिमाग पढ़ पाना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है।
जी। हम्म। जी, पढ़ पाना नामुमकिन है, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं बात बिल्कुल सही है और सोलह आने सच है कि तेज प्रताप यादव पटना जाकर 29 नवंबर से पहले कोई बहुत बड़ी नरमी का संकेत दे रहे हैं। हो सकता है कि ऐश्वर्या को लेकर जिस तरह की बातें आ रही हैं, भले ही खामोशी साधे हुए हों साधे हुए हों, लेकिन हो सकता है खुद ऐश्वर्या उनके आने का इंतजार कर रही हो, इसलिए माँ राबड़ी भी लगातार प्रेशर डाल रही हो। हालांकि कोई भी माँ नहीं चाहती कि उसके बेटे की दुनिया जो है उजड़े, तो ऐसे में पूरी कोशिश कहीं ना कहीं ऐश्वर्या भी कर रही हो कि कैसे भी करके वो बिहार बसा जाए, फिर तो मैं देख लूंगी।
हाँ बिल्कुल, rabri devi का भी यही कहना है कि भाई बेटा बस मेरे घर आ जाए उसके बाद उसको समझाना, उसकी बातों को ना समझाना, उसकी बेटी में मान जाना।
पहले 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 उसको मतलब प्यार के लाड के उसको बुला लो।
हाँ भाई उनको पहले हम प्यार के दो बोल, दाने को दाने की तरह छींटो, उनको पहले बुलाओ, क्योंकि भाई वो घर से दूर चले गए हैं, ना किसी की हाँ सुन रहे हैं ना किसी की ना सुन रहे हैं।
हाँ। हम्म जी। जी वाकई।
तो भाई पहले वो घर आए, उसके बाद बेटा, उनकी माता जी कह लीजिए, बहन कह लीजिए, हर कोई समझाने की कोशिश कर रहा है।
जी वाकई।
पर पर मुझे ऐसा इस बार एक बदलाव मुझे पक्का लग रहा है, मुझे ऐसा फीलिंग आ रहा है कि देखने के लिए मिलेगा कि इस बार राबड़ी अपने बेटे के साथ खड़ी होगी, क्योंकि क्योंकि पिछली बार ऐसा हुआ तो वो घर छोड़कर चल दिया, इस बार कहीं ऐसा ना हो दोबारा, राबड़ी अपने बेटे की बातों को सुनेगी और मे बी शायद उस पर कोई एक्शन ले, अगर जो उनकी बातों बातें बातों में सच्चाई होगी, जेन्युइन होगा, तो डेफिनेटली राबड़ी भी अपने तरफ हाँ एक्शन लेगी।
जी जी वाकई। जेन्युइन तो पहले भी होगा, लेकिन राबड़ी शायद उस टाइम नहीं समझ पाई होंगी कि उनका बेटा इतना हठी हो जाएगा।
हाँ शायद उस समय वो हाँ हाँ वो उस समय से वो सोच रही थी अरे हट कर रहा है, दोनों लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, एक हो जाएंगे।
जी। जी वाकई वाकई जी वाकई बिल्कुल शायद राबड़ी को भी एहसास हो गया, माँ राबड़ी को भी वाकई माँ है तो बेटे से अलग कैसे रह सकती हैं, गलती हो गई होगी, एहसास हो रहा होगा, तो अब बेटा बस वापस आ जाए किसी तरह घर पे, उनके सामने, उनकी नज़रों के सामने बैठ जाए, उनको संतुष्टि मिल जाएगी, उनके कलेजे को कहीं ना कहीं ठंडक मिल जाएगी।
हम्म, बिल्कुल
लालू जो लगातार स्वास्थ्य गिरते स्वास्थ्य का शिकार हो सकता है कि उनको भी, उनका भी स्वास्थ्य जो अभी गिर रहा है, इस खुशी से कहीं ना कहीं लबालब हो जाए और स्वास्थ्य जो है सही भी हो जाए। जी वाकई तबीयत ठीक हो जाए।
तबीयत ठीक हो जाए उनकी।
और ऐसे में कुल मिलाकर पूरी तरह से अब देखते हैं तेज प्रताप यादव पटना लौट रहे हैं और लौटने वाले हैं बहुत जल्द, तो क्या ऐसे में हम मान लें कि नहीं लेंगे तेज प्रताप यादव तलाक? दर्शकों कमेंट बॉक्स के जरिए बताइए फटाफट, क्या सोचते हैं आप, क्या वाकई उनतीस नवंबर से पहले तेज प्रताप यादव में जैसा कि नरमी नजर आ रही है, जिस तरह से तेज प्रताप यादव यानी कि उनके जो जीजा हैं, राजलक्ष्मी के पति हैं तेज प्रताप यादव, वो कोशिश कर रहे हैं कि साले साहब मान जाएं, तो क्या ऐसे में ये कहीं ना कहीं जो कोशिशें कामयाब हो जाएगी और क्या लगता है मेहनत रंग लाएगी? बताइए कमेंट बॉक्स के जरिए। नमस्कार।